सो हेलो गाईज मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं इसकी क्लासेश तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे एक इक्जामपल जो बेस्ट होगा जैकोबीज मेठेट पे ठीक है अगर हमारे पास कोई भी एक डिफरेंशल इक्वेशन दे रखा है और इसका हमको फाइंड करना है complete integral तो इसको जो भी हम सॉल्व करेंगे वह जैकोबीज मेठेट से सॉल्व करेंगे तो स्टैंडर्ट फॉर्म क्या कहता है जैकोबीज का वह है ये वह इस पैटन मोना चाहिए एफ ऑफ एक्स वाइज यू एक्स यूवाई एंड यूज जो कि यह स्टैंडर्ट फॉर्म यहां पर देख सकते हो तो यह अल्रेड़ी इस इन दा स्टैंडर्ट फॉर्म तो हमें सबसे पहले क्या फाइंड आउट करना है इसका हमें सारे पार्शल डेरिटिव करने तो जो जो वेरिबल से हैं यहां पे उन सब के रिस्पेक्ट में आजए अगर आगे देखे तो जेखने को नहीं अगर आगे देखने को नहीं मिलता जिसके कारणस इतनी ही आईगी तो आगे चाते है x x u x देखा जाये तोँ y term present है यहां पर इसका derivative जाएगा minus two times u x f y का निकाल लेते हैं f ay ka निकाल लेते हैं वह हमें मिल जाएगा f of f of y ka term निकाल लेते हैं हमें मिल जाएगा उय का term यहां present है तो minus two times u y थिए ये and last f of uz تو वह मिल जाएगा हमको f of uz ka present यहां पर है हमें मिलेगा simply z, ठीक है, यह हो गया, तो इसके बाद हमें क्या करना है, हमें लिखना है, Jacoby's auxiliary equation, ठीक है, तो auxiliary equation Jacoby's का क्या होता है, वो लिख देता हूं मैं आपे, बहुत ही simple है, वो होता है, dx upon f of ux equals to dy upon f of uy equals to dz upon f of uz equals to dux is equal upon minus fx equals to d of uy upon minus fy equals to d of uz upon minus fz, ठीक है, यह होता है हमारा Jacoby's auxiliary equation जो कि हमने लिख दिया है, simply values put कर देते हैं, हमें मिल जाएगा, dx upon f of ux की value जो है, वो है minus two times ux equals to dy upon f of uy की value है minus two times uy is equals to dz upon f of uz की value जो है, वो है simply z is equals to d of ux upon minus fx, fx की value है zero is equals to d of uy upon minus fy, minus fy की again value है zero is equals to d of uz upon minus fz, जो कि आजाएगा minus two times two z plus uz, ठीक है, तो हमने आपे value simply put कर दी है, इसके बाद हम क्या करेंगे, इन में से आपको कोई भी दो equation, दो ratios consider करने हैं और इसको solve करना है, तो consider करते हैं यह दो equations, ratios को, तो हमें मिल जाएगा d of uy upon zero upon zero, अगर इसको consider करें, तो d of ux की value आजाएगी zero, अगर इसके respect में consider करेंगे, मतलब सिर्व से consider करो, यह zero वहाँ चल जाके multiply हो जाएगा, d of uy is equals to zero, ठीक है, तो इसको integrate करते हैं दोनों को, हमें मिल जाएगा, ux is equals to a, and uy is equals to b, integrating करने पर constant आता है, तो हमें मिल जाएगा, यह दो equations मिल गए, ठीक है, वेर a and b are arbitrary constant, इसके बाद क्या करना है आपको, इन दोनों को put कर देना है, हमारे equation number one में, जो given question रहेगा, तो इसके हम कहते हैं, equation number one, और इसकी मदद से हमें find out करना है, uz की value, तो put कर देते हैं, simply हमें मिल जाएगा, z square, plus z times uz, uzd find out करना है, minus ux square, but ux square की value हमने अभी निकाली, जो कि यह a, तो यह बन जाएगा, a square minus, इसकी value निकाली थे हमने, तो यह हो जाएगा, b square equal to zero, तो z uzd पर focus करते हैं, तो a square plus b square minus z square, तो uzd की value आ जाएगी guys, a square plus b square minus z square whole upon z, which also can be written as, a square plus b square upon z, minus z square upon z, but one z get cancelled, हमें मिल जाएगा simply z, ठीक है, यह हमें मिल गया, अब हम क्या करेंगे, इन सब को में put कर देना है, एक equation में वहाँ से हमें इसका complete integral मिल जाएगा, वो equation क्या कहता है, put values of ux, uy and uz in this equation, that is du is equal to uxtx plus uydy plus uzdz, और इसको integrate कर देंगे, तो हमें answer इसका मिल जाएगा, so dvue की value लिख देता हूँ मैं, so du is equal to ux, ux की value थी a dx plus uy की value थी b dy plus uz की value अभी हम ने निकाली, जो की बन जाएगी a square plus b square upon z minus z whole dz, ठीक है, इसे करते हैं हम integrate, हमें मिल जाएगा, इसका integration हो जाएगा, u is equal to, इसका integration हो जाएगा a times x plus b constant है, वो भाहर आजाएगा और integration इसका बन जाएगा y plus a square plus b square constant है, तो इसको बाहर निकाल लेते हैं, और integration of one upon z minus integration one upon z dz, ठीक है, तो यहाँ आज एक लिखेंगे, हम use equals to ax plus by plus a square plus b square यह तो जो भाहर था, और इसका integration बन के मिल जाएगा, हमें ln z minus z integration होता है, z square upon two plus c, ठीक है, तो यह हमारा बन गया इसका complete integral solution, ठीक है, तो यहाँ पे इसका answer हमें मिल गया, हमें जो find out करना था, तो हमने देखा, यहाँ पे, कि हम कैसे complete integral निकाल सकते है, with the help of Jacobi's method, अगर वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को like करो, comment करो, अपने दुस्तों के साथ share करो, और सबसे जरूरी बाद चैनल को subscribe करो, मैं जानता हूँ, आप में से बहुत सारी users ऐसे है, जो सिर्फ exams के टाइम पर आते हैं, और ऐसे short videos दिखने के कोशिश करते हैं,